Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मेरा नाम है Rishi. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pradhanmantri daksh yojana के बारे में। दोस्तों, इस योजना के अंतर्गत बिहार के जितने भी निवासी हैं उनको प्रधानमंत्री की तरफ से कौशल प्रशिक्षण दिया जा रहा है। यानी कि अगर आप जो सिर्फ आठवीं, दसवीं या फिर बारहवीं पास हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, आपको जो यहाँ पे कौशल प्रशिक्षण दिया जाएगा। साथ में दोस्तों यहाँ पे प्रोत्साहन राशि के रूप में एक हज़ार रुपये प्रति महीना यहाँ पे दिया जाएगा। अब ये पैसा किस प्रकार से मिलने वाला है, किस प्रकार से आप लोगों का जो है इसमें कौशल प्रशिक्षण मिलेगा, उसके बारे में हम आपको यहाँ पे जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, इसका ऑनलाइन आवेदन जो है शुरू कर दिया गया है, आप घर बैठे जो है इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो ऑनलाइन आवेदन किस प्रकार से आपको करना है, क्या-क्या लाभ आप लोगों को मिल सकता है, क्या-क्या प्रशिक्षण आप लोगों को दिया जाएगा, आज के इस वीडियो को हम जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को, जितना उसके शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो।
तो pradhanmantri daksh yojana में आवेदन करने के लिए या फिर pradhanmantri daksh yojana के बारे में थोड़ा डिटेल में जानने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, आपको अपने गूगल में टाइप करना होगा वाई टी ऋषि। जैसे आप ये वाई टी ऋषि टाइप करते हैं, सबसे पहला जो लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आपको हमारी वेबसाइट पे चले आना है, या फिर इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से भी आप जो इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, आपको जो है नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट या फिर सरकारी योजना में आप देख पाओगे pm daksh yojana 2021। हो सकता है आप जो कुछ दिन बाद ये वीडियो देखें तो आप लोगों को ये नीचे मिले, या फिर आपको जो है ऊपर में आकर जो है पीएम दक्ष यहाँ पे टाइप करना है तो आप लोगों को जो यहाँ पे सर्च से भी मिल जाएगा। तो आप लोगों को करना क्या है, इस पे जो है क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पे क्लिक करते हैं कुछ इस तरीके से आप लोगों का जो है एक पोस्ट होगा वो ओपन होकर चलाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोगों का जो पोस्ट होगा वो ओपन हो जाएगा। आपको करना क्या है, नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे मैंने जो है pm daksh yojana के बारे में पूरा स्टेप बाय स्टेप जानकारी दे रखा है, एक एक जानकारी जो है मैंने यहाँ पे दे रखा है। तो यहाँ पे अगर आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे करना है, यहाँ पे आप लोगों को बताएगा कि कौन-कौन जो है इसका लाभ ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बताएगा कि इसके लिए योग्यता क्या होनी चाहिए। उसके बाद आपको नीचे करना है, यहाँ पे डॉक्यूमेंट के बारे में जानकारी दिया गया है, ऑनलाइन आवेदन के बारे में जानकारी दिया गया है। सबसे नीचे आइएगा तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जो भी नोटिफिकेशन में दिया हुआ है उससे ज़्यादा जो है यहाँ पे जानकारी आप लोगों को वेबसाइट पे ही मिल जाएगा, तो आप इसको पढ़ लीजिएगा। या फिर आप जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक here पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं कुछ इस तरीके से आप लोगों का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन होगा वो ओपन होकर चलाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोगों का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन होगा वो ओपन होकर चलाएगा। आपको करना क्या है, यहाँ पे जो प्लस साइन है इस पर आपको क्लिक करना है। तो ये जो है थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। आप यहाँ पे देख पाओ दोस्तों कि आप लोगों को पूरी जानकारी दी गई है। यहाँ पे आप देख पाओगे निःशुल्क रोजगार मुख्य प्रशिक्षण कार्यक्रम, तो इस प्रकार से यहाँ पे जो बताया गया है। उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओ दोस्तों जानकारी दिया गया है, कौशल प्रशिक्षण कार्यक्रम हेतु बिहार राज्य के बेरोजगार युवक युवतियों से आवेदन आमंत्रित किया जा रहा है। प्रशिक्षण के उपरांत संस्थान के द्वारा रोजगार एवं स्वरोजगार के लिए तकनीकी सहायता परामर्श उपलब्ध कराई जाएगी। प्रशिक्षण निम्न ट्रेड में चलाया जाएगा, यानी कि कौन कौन सा ट्रेड में आप लोग को यहाँ पे प्रशिक्षण मिलेगा, यानी किन किन चीज़ों की प्रशिक्षण आप लोग को दी जाएगी वो यहाँ पे बताया गया है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे मशीन ऑपरेटर के बारे में यहाँ पे जानकारी दिया गया है, जो कि प्लास्टिक प्रोसेसिंग के लिए यहाँ पे बताया गया है। तो इसके लिए जो है चालीस छात्रों का यहाँ पे आवेदन लिया जाएगा। यहाँ पे आप लोग का जो है छः माह का जो ये ट्रेनिंग होने वाला है, यानी कि छः महीने जो है आप लोगों का ट्रेनिंग चलने वाला है। इसके लिए न्यूनतम जो आप लोगों की योग्यता होगी वो आठवीं पास रखी गई है, यानी कि अगर आप आठवीं पास हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। आयु सीमा की बात करें दोस्तों तो 18 वर्ष से लेकर 45 साल जो है आप लोगों का एज लिमिट रखा गया है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों का जो प्रशिक्षण का प्रकार है वो यहाँ पे जो है आवासीय रखा गया है, यानी कि आपको जो है वहीं पे रहने खाने की व्यवस्था होगी और वहीं पे रहकर आप जो यहाँ पे प्रशिक्षण कीजिएगा, यहाँ पे ट्रेनिंग लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे और भी आप लोगों का जानकारी दिया गया, जैसे कि मशीन ऑपरेटर, प्लास्टिक एग्जीक्यूटन, यहाँ पे आप लोगों का जो है वही सेम आप लोगों का सारी जानकारी रहेगी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे machine operator assistant plastic processing के लिए यहाँ पे बताया गया है, तो यहाँ पे असिस्टेंट के लिए है और यहाँ पे आप लोगों का जो है मेन के लिए। तो असिस्टेंट के लिए आप लोगों का जो रहेगा वो तीन महीने के लिए रहेगा और जो मेन कोर्स आप लोगों का रहेगा वो जो है छः महीने का रहेगा। तो आप जो है जिस भी कोर्स में यहाँ पे जो है आवेदन करना चाहते हैं उसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। ये जो आप लोगों का असिस्टेंट वाला होगा ये गैर आवासीय होगा, यानी कि आपको रहने की व्यवस्था नहीं होगी, आपको जो है खुद से वहाँ पर रहने की व्यवस्था करनी होगी। तो इस तरीके से यहाँ पे जानकारी दिया गया है। उसके बाद नीचे आइएगा तो यहाँ पे जानकारी दिया गया है कि कौन कौन से लोग आवेदन कर सकते हैं। तो जैसे आप उम्मीदवार पिछड़े वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग एवं विमुक्त जनजाति से होने चाहिए, यानी कि अगर आप जो है पिछड़ा वर्ग से आते हैं या फिर आर्थिक रूप से कमजोर हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बताया दोस्तों कि पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवार जिनके परिवार की वार्षिक आय तीन लाख रुपए से कम है वो यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। और आर्थिक रूप से जो कमजोर उम्मीदवार हैं जिनकी आय जो है एक लाख रुपए से कम है। उसके बाद यहाँ पे बताया दोस्तों कि गैर आवासीय पाठ्यक्रम में प्रशिक्षु का प्रशिक्षण कार्यक्रम समाप्ति के उपरांत 80 प्रतिशत या उससे अधिक उपस्थिति वाले प्रशिक्षु को एक हजार रुपया प्रति माह छात्रवृत्ति जारी किया जाएगा। यानी कि यहाँ पे जो है आप लोग अगर जो है गैर आवासीय कोर्स करते हैं जिसमें कि असिस्टेंट वाला कोर्स है, तो इसमें आप लोगों का जो है उपस्थिति अगर अस्सी परसेंट रहता है तो ऐसे में एक हज़ार रुपया प्रति माह आप लोगों को यहाँ पे जो है दिया जाएगा। अब ये कितने महीने के लिए दिया जाएगा यहाँ पे ये क्लियर नहीं किया गया है, लेकिन मान सकते हैं कि तीन से लेकर छः महीने तक आप लोगों को ये जो है दिया जाएगा। उसके बाद नीचे आप लोगों को जो है आवश्यक दस्तावेज के बारे में जानकारी दिया गया कि क्या क्या डॉक्यूमेंट आप लोगों का लगने वाला है। और यहाँ पे बताया गया कि दस नौ दो हज़ार इक्कीस तक आप लोग जो है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोगों का लिंक दिया गया है। तो आप लोगों को आवेदन करने के लिए करना क्या होगा, आप लोगों को फिर से यही वेबसाइट पे आना है और यहाँ पे आप देख पाओगे फॉर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो क्लिक here पे आपको क्लिक करना है। जिसे आप यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करते हैं कुछ इस तरीके से आप लोगों का जो वेबसाइट होगा वो ओपन होकर चला आएगा।
ये जो है ऑफिशियल वेबसाइट है pm daksh yojana की। यहाँ पे आप देख पाओ दोस्तों कि dot G O V dot in आप लोगों का है, यानी कि ये जो है ऑफिशियल सरकार की वेबसाइट है। तो यहीं पे आप लोगों का जो है रजिस्ट्रेशन करना होगा। सबसे पहले यहाँ पे आप लोगों को जो अपना बेसिक डिटेल भरना होगा, उसके बाद ट्रेनिंग डिटेल भरना होगा, उसके बाद बैंक डिटेल भरना होगा, उसके बाद आप लोगों को सबमिट कर देना है। बैंक डिटेल इसलिए लिया जा रहा है क्योंकि आप लोगों को जो एक हज़ार रुपया मिलने वाला है वो पैसा आप लोगों का इसी बैंक अकाउंट में आएगा। सबसे पहले अपना नाम लिखना है, उसके बाद फादर का नाम लिखना है, उसके बाद यहाँ पे date of birth, gender select करना है, स्टेट यहाँ पे सेलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो स्टेट में मान लीजिए कि मैं जो यहाँ पे बिहार सेलेक्ट करता हूँ, उसके बाद यहाँ पे आप लोगों का डिस्ट्रिक्ट पूछा जा रहा है कि आपका कौन सा जिला पड़ता है, तो आप लोगों का पूरा जिला का यहाँ पे नाम ओपन होकर चला आएगा। तो मेरा जो जिला है वो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद आधार नंबर देना होगा, उसके बाद यहाँ पे आप लोग को जो इसको टिक करना होगा और यहाँ पे आप लोगों को जो है पिन कोड डालना होगा। जो भी आप लोगों का पिन कोड होगा वो आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। यहाँ पे लोकेशन आपको सेलेक्ट करना है कि आप जो है किस एरिया में रहते हैं, जैसे रूरल या फिर अर्बन। तो मैं जो यहाँ पे ग्रामीण क्षेत्र में रहता हूँ तो रूरल आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे क्वालिफिकेशन पूछा जा रहा है कि आप कहाँ तक पढ़े लिखे हैं, तो यहाँ पे आप लोग मान लीजिए कि अगर ट्वेल्थ किए हुए हैं तो ट्वेल्थ यहाँ पे डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे चूज कैटेगरी, तो, तो यहाँ पे आप कौन से कैटेगरी से आते हैं, जैसे कि S C, O B C, E B C, D N T या फिर जो है सफाई कर्मचारी, जो भी आप हैं यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। मान लीजिए आप जो है ओबीसी के छात्र हैं तो ओबीसी आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन का जो भी आप लोगों का प्रमाण पत्र होगा वो आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। सबसे पहले यहाँ पे ट्वेल्थ का आप लोग को मार्कशीट अपलोड कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को इनकम सर्टिफिकेट अपलोड कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को जो कैटेगरी सर्टिफिकेट यानी कि आप लोगों का जाति प्रमाण पत्र जो होता है वो आप लोगों को यहाँ पे लगेगा। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों का अपना जो फोटो होगा वो अपलोड करना होगा। और यहाँ पे आप लोगों के पास अगर बैंक अकाउंट है तो आप लोगों को यस कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को फिर से यस कर देना है और यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालकर सेंड ओटीपी पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे ओटीपी वेरीफाई करके नेक्स्ट स्टेप पे आपको जाना है। तो यहाँ पे मैंने आपको जानकारी दे दिया है कि किस प्रकार से आपको आवेदन करना है, कहाँ से आप लोगों का आवेदन लिया जाएगा। तो इस तरीके से अगर आप जो इसके लिए ट्रेनिंग करना चाहते हैं, इसके लिए यहाँ पे आवेदन करना चाहते हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। मैं स्टेप बाय स्टेप इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे जनरल कैटेगरी के लोग आवेदन नहीं कर सकते हैं और मैं जो है जनरल से आता हूँ तो इसलिए जो यहाँ पे मैं आवेदन करके आपको नहीं दिखा पाऊंगा। तो इस तरीके से आप जो pm daksh yojana के लिए आवेदन कर सकते हैं। मैंने पूरी जानकारी आपको यहाँ पे दे दी है। साथ में इस पोस्ट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके भी आप जो है इस वेबसाइट पे आ सकते हैं, इस पोस्ट पे आ सकते हैं।
आशा करते हैं दोस्तों कि हमने आपको जानकारी दे दिया है कि किस प्रकार से आपको आवेदन करना है, कहां से आप लोगों का आवेदन होगा, यह योजना क्या है, किस तरीके से आप लोगों को लाभ मिलेगा। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए धन्यवाद।